भाजपा के शाशन में व्यपारी बन रहे बाबा और बाबा बने व्यपारी आर्य पेट्रोल डीजल के दामों को लेकर ब्लोक कॉंग्रेस का प्रदर्शन रेवदर देश में लगातार बढ़ रहे पेट्रोल डीजल के दामों को लेकर कॉंग्रेस प्रदेश कॉंग्रेस कमे उपखंड अधिकारी गोविंद सिंग रतनू को राष्टपती के नाम ग्यापन सोप ग्यापन में कॉंग्रेस जनों ने केंद्र सरकाल से पेट्रोल डीजल के दामों पर उत्पाद शुलक के नाम पर की गई बडोतरी को वापस लेने की मांग की गई जिला कॉंग्रेस कमेट अध्यक जीवराम आरे ने पेट्रोल डीजल के बढ़ते दामों को लेकर केंद्र सरकार वेपतंजली को घेरते हुए कहा कि भाजपा के शाषन में व्यपारी बाबा बन रहे हैं और बाबा व्यपारी उन्होंने कहा कि भाजपा 30 रुपे प्रती लीटर में डीजल पेट्र अध्यक्ष डेवेंद्र सिंग देवडा की अध्यक्ष्ता में किया गया जिला अध्यक्ष जीवराम आरे ने कहा 2013 में एक बाबा भी देश में घूम कर इस तरह की बात करते थे जो आज जनता के बीच से गायब है उस वक्त भी 90 रूपे पैट्रोल 82 रूपे डीजल के भाव नहीं थे पिछले दिनों 18-20 डॉलर प्रती बैरल के भाव हुए तो जनता को उसका लाब देने की बज़ाए जिला कॉंग्रेस प्रवर्ता वे युवा कॉंग्रेस विधान शबा राजेंदर सिंग सोलंकी ने कहा कि भाजपा जब सत्ता के बाहर होती है तब उनकी राग अलग होती है और सत्ता मिलने के बाद राग ही अलग होता है केंद्रियम मंत्री रवी संकर प्रसाद के उस बयान को हास्य पद बताया कि पेट्रोल डीजल के भाव बढ़ने या घटने में सरकार की कोई भूमिका नहीं होती है ब्यूरो रिपोर्ट जी नियूज इंद्री किया है और ग्यापन मान्य राष्टपदी के नाम दिया है और उनसे आग्र किया है कि वे केंद्र सरकार को उस बाग के लिए निर्देशीत करें कि वह बढ़ा हुई अंतराष्ट्री बाजार में उसके बाव कम हुए है कच्छे तेलगे उसका लाब देश की जनता कुछ है कि नीतियों से यह डीजल पैट्रोल के बाव बढ़ा है जो अपेक्स कमिटी है और पूरे वल्ड की उन्होंने तो कुरूड के भाव कम किये और इन्होंने इतने ज्यादा बाव बढ़ा दिये हैं कि हमारी किसानों की और आम आजमी की कमर तूट गई है जनता के साथ में हो रहा है और भारतिय जनता पार्टी त्वरा हर जान-जान शाशन है हिंदुस्तान में स्टेट में वहां तो पैट्रोल नीजल सजता है और जान-जान कॉंग्रेस का साशन पेट्रोल के बहुत ज्यादा ब्यूटी बढ़ाई गई है तो हमारी यही महांगे ब्लॉक कॉंग्रेस कमिटी की और से सभी पूरी रेवदर तैसिल छहत्र से इन भाव को कम किया जाए